Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, आज इस वीडियो में हम सभी स्टेट्स की अपडेट के बारे में बात करेंगे। ये लेटेस्ट अपडेट रहेगी। इसमें अभी registration और चॉइस फिलिंग का टाइम चल रहा है तकरीबन स्टेट्स में, तो किसी स्टूडेंट का चॉइस फिलिंग नहीं छूट जाए, किसी का registration नहीं, किसी कोई स्टूडेंट registration करने से वंचित नहीं रह जाए, इस कारण से ये वीडियो मैं आपके लिए स्पेशली लेके आया हूँ। आपने चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस कर देना है ताकि आने वाले इस प्रकार के लेटेस्ट इंफॉर्मेशन आप तक मिलती रहे। अभी आपने जो इसमें बेल आइकॉन आप प्रेस करते हैं उसको दोबारा से बेल आइकॉन प्रेस कर दें, उसमें ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दें, क्योंकि काफ़ी बच्चों के पास में वीडियो के नोटिफिकेशन नहीं पहुंचते हैं। ये एक बार चैनल हैक हो गया था, हैक होने के बाद में इस प्रकार की काफ़ी प्रॉब्लम आ रही है कि आप तक सभी वीडियो के नोटिफिकेशन नहीं पहुंच रहे हैं। तो आप एक बार बेल आइकॉन पर ऑल का ऑप्शन अवश्य ही क्लिक कर दें ताकि सभी लेटेस्ट वीडियो आप तक सही समय पर पहुंच सकें। तो आइए अभी हम शुरू करते हैं। सबसे पहले एमसीसी की अपडेट के बारे में शुरू करते हैं। तो एमसीसी का registration और चॉइस फिलिंग हो चुका है, आप सबको इसके बारे में पता है। अब इसका जो रिजल्ट आना है वो 29 जनवरी 22 को रिजल्ट आ जाएगा। इसके बाद में नेक्स्ट बात करते हैं हम उत्तर प्रदेश स्टेट की। तो उत्तर प्रदेश स्टेट का चॉइस फिलिंग आज स्टार्ट हो चुका है और इसकी जो लास्ट डेट रहेगी वो थर्टी फर्स्ट जनवरी 22 रहेगी। तो आपने अगर यूपी के लिए अप्लाई किया है तो आप थर्टी फर्स्ट जनवरी 22 तक अपना चॉइस फिलिंग कर दें। यहाँ एक बात आपने विशेष ध्यान रखनी है, चॉइस फिल करने के बाद में उसको लॉक जरूर करना है, क्योंकि यूपी में चॉइस फिल लॉक करना जरूरी है, ये ऑटो लॉक नहीं होती हैं। अब बात करें हम बिहार स्टेट की, तो बिहार स्टेट की जो चॉइस फिलिंग और लॉकिंग की लास्ट डेट है वो ट्वेंटी नाइन्थ जनवरी 22 रखी गई है। तो अगर आपने बिहार में अप्लाई किया है तो चॉइस फिलिंग कर दें वहां पर। आईपीयू के लिए मैं बता दूं, आईपीयू के लिए अगर आपने चॉइस फिल करनी है, ऑलरेडी registration कर रखा है, तो 27 से स्टार्ट हो चुके हैं आईपी के चॉइस फिलिंग और 29 जनवरी इसकी लास्ट डेट रहेगी। इसके बाद राजस्थान स्टेट का मैं पहले भी वीडियो बना चुका हूं, 26 से 28 चॉइस फिलिंग की लास्ट डेट है इसमें, और इसके ayush के भी registration स्टार्ट हो चुके हैं, थर्टी फर्स्ट जनवरी उसकी लास्ट डेट है। ayush में जो अदर स्टेट कैंडिडेट admission लेना चाहते हैं 15% private seat पर, तो उसके लिए registration स्टार्ट हो चुके हैं। तो वो कैंडिडेट भी अगर राजस्थान में private में admission लेना चाहते हैं तो अपना registration कर दें।
अब बात करते हैं एमपी स्टेट की, तो एमपी स्टेट में चॉइस फिलिंग और लॉकिंग की लास्ट डेट 27 जनवरी 22 है। अगर आपने एमपी के लिए अप्लाई किया है तो आज इसमें चॉइस फिल करके लॉक कर दें। बात करें उत्तराखंड स्टेट की, तो उत्तराखंड स्टेट के अभी registration चल रहे हैं और लास्ट डेट इसकी 28 जनवरी 22 है। इसमें registration की लास्ट डेट भी 28 है, इसमें चॉइस फिलिंग की भी है। इसके बाद में आपको fees डिपॉजिट करना है, सिक्योरिटी fees और registration fees दोनों डिपॉजिट करने हैं, उसकी भी लास्ट डेट 28 जनवरी 22 है। बात करें केरला स्टेट की, तो केरला स्टेट के जो ऑप्शन एंट्री यानी कि चॉइस फिल करना है आपको, वो 29 जनवरी 22 तक करना है, शाम 5 बजे तक। तो ये अगर आपने केरला स्टेट के लिए ऑलरेडी अप्लाई कर रखा है तो आप चॉइस फिल कर दें शाम 5 बजे तक 29 जनवरी 22 तक। अब तमिलनाडु स्टेट की बात करें तो तमिलनाडु स्टेट में साढ़े सात परसेंट जो government स्कूल का कोटा है, जिन कैंडिडेट ने government स्कूल से स्टडी की है, वहां के जो कैंडिडेट डोमिसाइल्ड कैंडिडेट हैं तमिलनाडु के, उनकी ऑफलाइन counseling 28 जनवरी 22 को है। तो ऐसे कैंडिडेट वहां प्रेजेंट रहें फिजिकल counseling के लिए, जो 7.5, अ, percent quota reservation, school quota reservation के अंडर आते हैं, वो अपने counseling के लिए 28 जनवरी को वहां पहुंच जाएं। ये डोमिसाइल्ड कैंडिडेट के लिए है, तमिलनाडु के रहने वाले बच्चों के लिए। अब बात करते हैं हम छत्तीसगढ़ स्टेट की, तो छत्तीसगढ़ स्टेट की registration की लास्ट डेट 28 जनवरी 22 है। जो बच्चे छत्तीसगढ़ में admission लेना चाहते हैं वो छत्तीसगढ़ में अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद बात करें हम झारखंड स्टेट की, तो झारखंड स्टेट का शेड्यूल रीस, अ, दोबारा से शेड्यूल आ चुका है। पहले ये बाद में शेड्यूल था, लेकिन एमसीसी की, अ, सॉरी एनएमसी की नॉर्म्स के अकॉर्डिंग ये, अ, जो अभी, अ, शेड्यूल दिया गया है ये 2 फरवरी तक है registration और चॉइस फिलिंग, यानी कि 30 जनवरी से ये स्टार्ट होगा और 2 फरवरी तक आप registration कर सकते हैं झारखंड स्टेट के लिए। अब बात करें हम आसाम स्टेट की, तो आसाम स्टेट की जो चॉइस फिलिंग है उसकी लास्ट डेट 29 जनवरी 22 है। अब बात करते हैं हम बाकी स्टेट्स की। ये तो, अ, registration थे इनके। आंध्रा के अभी registration, Andhra, West Bengal, Tripura, Telangana management.
ये इनके जो application form है, नेक्स्ट स्टेप है, फर्स्ट स्टेप है, ये जल्दी स्टार्ट होने वाले हैं। तेलंगाना का कॉम्पिटेंट अथॉरिटी के फॉर्म ऑलरेडी अप्लाई हो चुके हैं। कर्नाटका स्टेट का अभी आया नहीं है, डॉक्यूमेंट्स अपलोड के बाद डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन की लिस्ट नहीं आई है, fees स्ट्रक्चर भी नहीं आया है। इसके बाद गुजरात स्टेट की बात करें तो गुजरात स्टेट की प्रोविजनल मेरिट लिस्ट आ चुकी है, जल्दी इसका first round शेड्यूल जारी हो जाएगा। तो ये थी आपके मोस्ट मोस्ट क्या सभी स्टेट की अपडेट्स आ गई इसमें। जे एंड के का अभी अपडेट हुआ नहीं है, उसका first round का शेड्यूल। तो ये मोस्ट मोस्ट स्टेट क्या सभी स्टेट की शेड्यूल और चॉइस फिलिंग registration का मैंने आप में आपको इसमें बता दिया है, तो आप इसके अकॉर्डिंग अपना registration कर लें। बाकी नेक्स्ट अपडेट जैसे ही मिलेगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। तो मिलते हैं नए वीडियो में नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।